हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप सब लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों एक बार आपका फिर से perfect institute for civil engineers की हमारी Auto Level और टोटल स्टेशन की प्रैक्टिकल क्लास के अंदर बहुत बहुत स्वागत है, जहां पर कि आज हम आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड सिखाने वाले हैं कि जब आपके पास टोटल स्टेशन ना हो तो आप Auto Level के हेल्प से जो है दोस्तों इंस्ट्रूमेंट से और जहां पर आपने स्टाफ रखा है उसके बीच की हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को कैसे कैलकुलेट करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है, बट दोस्तों इसको प्रैक्टिकली कैसे करते हैं ये हम आज आपको यहाँ पर पूरा का पूरा बताने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करते हैं, हम अपना Auto Level जो है लेवल कर लेते हैं। तो उसको जैसे हमने पहले भी बताया कि आप क्या करेंगे, Auto Level का जो ट्राइपॉड होता है हमारा, तो ट्राइपॉड को आप खड़ा करेंगे और उसके टॉप लेवल को देखेंगे कि आपका ये बिल्कुल सीधा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, थोड़ा सा मूव कर लेते हैं अपने Auto Level के इस ट्राइपॉड को और देख लिया हमने ये बिल्कुल सीधा आ रहा है। तो इसके ऊपर आप हम क्या करेंगे दोस्तों, अपना Auto Level रखेंगे। तो Auto Level रखेंगे, Auto Level लेके आए आप, इसके ऊपर रखा, आपने देखना है कि ये सेंटर पे हो। जैसे सेंटर पे होगा तो आप क्या करेंगे दोस्तों, इसको लॉक कर देंगे नीचे से, ताकि बहुत ही आसान से आप जो है दोस्तों ट्राई इसको जो है लेवल कर सकते हैं इंस्ट्रूमेंट को, वो भी कम से कम समय में। देखिए अभी हम इस वाली लेग के सामने ले आए बबल को, अब इस लेग के सामने लाएंगे और देखिए हमारा जो है दोस्तों बबल जो है अंदर आ जाएगा। इसके बाद आप इसको जैसे ही आपका इस ब्लैक सर्कल के अंदर आए, इसको लॉक कर, find horizontal distance, find horizontal distance from किससे दोस्तों, आप Auto Level से कर रहे हैं, फ्रॉम Auto Level. तो आप Auto Level के हेल्प से हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो क्या करेंगे दोस्तों, आप यहाँ पर रखेंगे अपना मशीन, मतलब यहाँ पर आपने Auto Level रखा, यहाँ पर कहीं पे आप स्टाफ रखेंगे, यहाँ पर आपने स्टाफ रखा, ठीक है दोस्तों। अब ये सपोज करते हैं दो जो भी डिस्टेंस है वो आपने ले लिया। अब आप इसके ऊपर जो है दोस्तों आपका जो ये हमारा जो टेलीस्कोप होता है इसके अंदर जो है दोस्तों इस टाइप की लाइंस होती हैं, आपको पता होगा इस टाइप की लाइन होती है। तो ये जो है दोस्तों, ये जो है ये छोटी जो लाइन होती है ऊपर की, ये होती है, इसको बोलते हैं स्टेडिया, स्टेडिया कहते हैं, ठीक है, स्टेडिया हेयर, ठीक है। ये टॉप वाली और बॉटम वाली ये क्या होती है दोस्तों, stadia hair, stadia, stadia hair होता है ये, ठीक है, स्टेडिया हेयर। और ये हमारी क्रॉस हेयर होती है, ये इनको बोलते हैं क्रॉस हेयर, क्रॉस हेयर, तो क्रॉस हेयर। अब आपको जो रीडिंग पढ़नी है ये है आपका अपर स्टेडिया और ये है आपका लोअर स्टेडिया। तो आपको क्या करना है, पहले अपर पे रीडिंग पढ़नी है, अपर, अपर पे रीडिंग पढ़नी है, फिर लोअर पे रीडिंग पढ़नी है, लोअर स्टेडिया पे रीडिंग पढ़नी है। तो हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, पहले हम लोग यहाँ पे एक जो है अपने प्लम बॉब को घेरेंगे, प्लम को घेरेंगे ट्राइपॉड के नीचे से, Auto Level का सेंटर फाइंड आउट करेंगे, ठीक है दोस्तों। पहले यहाँ पर हम क्या करेंगे, सेंटर फाइंड आउट करेंगे और फिर यहाँ से एक डिस्टेंस लेके और हम अपना स्टाफ रखेंगे। तो पहले हम जो है अपना प्लम लगा देते हैं मशीन के ऊपर। दोस्तों <clears throat> ये जो है हमारा प्लम्ब है, ये प्लम्ब है, इस प्लम्ब को दोस्तों यहाँ पे लटकाया जाता है Auto Level के नीचे सेंटर पे, ताकि हमें जो है Auto Level का सेंटर मिल जाए। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको लटकाएंगे ऐसे इस प्रकार से, यहाँ से जो दोस्तों हमने इसको प्लम्ब को लटका देना है।
ठीक है जी, जब आप इसको लटका देंगे नीचे तक, उसके बाद जो है दोस्तों क्या करेंगे आप, देखिए ये हमारा ये हमारा इंस्ट्रूमेंट का सेंटर है, ठीक। इसको लटका के हम लोग क्या कर देते हैं, इसको यहाँ पर लॉक होता है, यहाँ पर जो है दोस्तों आपको लॉक मिल जाता है, तो आप जो है इंस्ट्रूमेंट को यहाँ पर लॉक कर दीजिए ताकि ये जो है गिरे नहीं और आपका सेंटर जो है दोस्तों मशीन का आ जाए, ठीक। तो ये जो है दोस्तों ये हमारा जो है मशीन का सेंटर यहाँ पर है, इसको रोक दीजिए थोड़ी देर के लिए और उसके बाद जो है दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ पर मार्क कर देंगे जहाँ पर भी एक है, इसके नीचे जो है दोस्तों आप जो है ये आपका मशीन का क्या आ गया दोस्तों, ये आपका मशीन का सेंटर आ गया, मतलब Auto Level का सेंटर। अब हम यहाँ से क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ से हम लोग पकड़ेंगे और हम यहाँ से क्या करते हैं, पहले हम लोग पहले एक काम करते हैं, इंस्ट्रूमेंट को यहाँ से मेजर भी कर लेते हैं, पकड़ लें। यहाँ से हम लोग पाँच मीटर का डिस्टेंस या छह मीटर के डिस्टेंस पे क्या करते हैं दोस्तों, अपने डिस्टेंस पहले ही मेजर करके रख रहे हैं ताकि जो हमें क्रॉस चेक करने में आसानी हो। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पर अपना मार्क कर देते हैं छह मीटर पे, ठीक है जी। और इसी के हिसाब से हम इसको क्रॉस वेरीफाई भी करेंगे क्या ये सही आता है। तो ये सिक्स मीटर के डिस्टेंस पे हमने क्या किया दोस्तों, यहाँ से मार्क कर दिया। छह मीटर के डिस्टेंस पे हमने अपना सेकंड पॉइंट मार्क कर दिया जहाँ पे हमें स्टाफ लगाना है। अब परवीन जाएंगे और स्टाफ को जो है वहां पर लगा के दिखाएंगे, ठीक। और मैं यहाँ से रीडिंग नोट करता हूँ। तो यहाँ से परवीन गए और ये परवीन जो है छह मीटर के डिस्टेंस पे जो है दोस्तों यहाँ पर अपना जो है इस जगह पे जो है ये सिक्स मीटर है हमारे इंस्ट्रूमेंट से। और स्टाफ के ऊपर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर जो है देखिए स्टाफ पे देखिए एक तो ये होता है इस टाइप से आपको रेड और व्हाइट, ब्लैक और व्हाइट में स्ट्रिप दिखती है जिसपे आप रीडिंग नोट करते हो, और एक होता है आपका इसके पीछे स्टाफ के पीछे एमएम में भी होता है। तो हम लोग एक्यूरेसी के लिए, फॉर मोर एक्यूरेसी के लिए हम लोग इस साइड से रीडिंग करते हैं, रीडिंग नोट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम अपने इंस्ट्रूमेंट पे गए और Auto Level पे जाके दोस्तों क्या करेंगे, इसका कैप हटा देंगे और जो है इंस्ट्रूमेंट पे रीडिंग स्टाफ की रीडिंग को नोट आउट कर लेते हैं, ठीक। तो यहाँ से जो है दोस्तों हमने क्या करना है, स्टाफ को रीड करना है। तो यहाँ से एलिडेट से पहले आप क्या करेंगे, इसको लेवल करेंगे, स्ट्रेट लेके आएंगे अपने Auto Level के। देखिए ये एलिडेट है, इसके सीध में रखना है आपको स्टाफ को। तो जब आप स्टाफ को रख लेंगे तो उसके बाद आपको क्या, क्या करना है, रीडिंग करना है। तो हमने पहली रीडिंग जो है दोस्तों, हम पहली रीडिंग पढ़ रहे हैं इस पे, और हमारी जो अपर स्टेडिया पे रीडिंग आ रही है वो आ रही है one point three, one point three six, one point three six zero, ठीक है। और इसको हम लोग नोट कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे क्या करेंगे, नोट कर लेंगे। हमारी जो है अपर स्टेडिया की रीडिंग कितनी आ रही है दोस्तों, हमारी आ रही है one point three six zero, one point three six zero, ठीक है। और ये मीटर में है, ठीक। और हम जाएंगे दूसरा, अब हम लोअर स्टेडिया की रीडिंग लेंगे, लोअर स्टेडिया की रीडिंग ले लेते हैं। तो लोअर स्टेडिया पे रीडिंग कितनी है हमारी, जो है दोस्तों 1.3 1.30 है, लोअर स्टडी पे रीडिंग है 1.30, ठीक है जी। अब इसको क्या करेंगे, 1.30, 1.30 हमारी लोअर पे रीडिंग है, ठीक है। तो आप देखेंगे इसमें कितने का डिफरेंस आ रहा है दोस्तों। अब इसको कैलकुलेट, कैलकुलेट करेंगे यहाँ से, और आप देखेंगे इसमें से जो है कैलकुलेशन के दौरान तो ये पॉइंट जीरो, मतलब देखिए ये बिल्कुल जो है हमारा 60 एम एम, जो देखिए 60 एम एम का जो है हमारा डिफरेंस आया है, ठीक से मीटर में अगर देख रहे हैं तो 60 एम एम। इसको हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ से हम लोग इसको क्या करेंगे, ये हमारा अभी आया है एम एम में, ठीक है, एम एम में है ये 60 एम एम, तो 60 एम एम है ये 60 एम एम है। और आप इसको क्या करेंगे, आप इसको कन्वर्ट कर देंगे मीटर में। तो आपको पता है दोस्तों कैसे करना है इसको हमें, अगर हम इसको पढ़ रहे हैं तो ये हमारा जो है सेंटीमीटर 60 एम एम, तो ये 6 सेंटीमीटर हो गया, 6 सेंटीमीटर हो गया, ठीक है दोस्तों। और अगर आप इसको 6 centimetre, 1 centimetre equal to आप कितना लेते हैं, 1 सेंटीमीटर इक्वल टू आप ले लेते हैं 1 metre, 1 centimetre equal to 1 metre लेते हैं, तो आपका कितना आ जाएगा दोस्तों, इसको मल्टीप्लाई करने पे तो 6 सेंटीमीटर इक्वल टू 6 मीटर। तो देखिए दोस्तों हमारा जो है बिल्कुल सही डिस्टेंस इसने दिया है, 6 मीटर इक्वल टू 6 सेंटीमीटर, आपका बिल्कुल सही डिस्टेंस दिया है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ से अगर हम आपको इसको मेजरमेंट भी करें तो देखिए परवीन ने जो हम हमने यहाँ से मेजरमेंट किया था, यहाँ से लेके यहाँ तक का, देखिए दोस्तों पकड़े के बाद यहाँ से देखिए, यहाँ से हमने जो है डिस्टेंस लिया था अपने इंस्ट्रूमेंट का, यहाँ पर देखिए आए आओ इधर परवीन, देखिए दोस्तों ये जो है डिस्टेंस आप देखेंगे तो ये देखिए 6 मीटर है, जो कि हमने क्रॉस वेरीफाई भी किया है किससे, अपने कैलकुलेशन से। तो ये हमने क्या निकाल दिया दोस्तों, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस निकाल दिया विद जो है आपको क्रॉस वेरीफाई भी करके दिखा दिया कि कैसे आप जो है हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को Auto Level की हेल्प से जो है कैलकुलेट कर सकते हैं। तो उम्मीद कर रहा हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और इसके साथ में हमने बहुत सारे और भी मेथड जो है आपको Auto Level और टोटल स्टेशन ऊपर सिखा रखे हैं, जिससे कि आप अपनी स्किल्स को इंप्रूव कर सकते हैं और सीख सकते हैं Auto Level total station instrument को फ्री ऑफ कॉस्ट में Perfect Institute for Civil Engineers की यहाँ की इन वीडियोस के साथ में, ठीक है। बहुत डिटेल में हमने वीडियो बना रखी है और आप अपनी स्किल्स को इंप्रूव कर सकते हैं। तो नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।